Hello friends, welcome to Filmy Funday join films dot com. मैं हूं आपका अपना virendra rathore. दोस्तों, आज मैं मिलवाने वाला हूं आपको एक बेहतरीन कलाकार से, बेहतरीन एक्टर से, जो कि बॉलीवुड में बहुत सारा काम कर चुके हैं, यानी कि yashpal sharma से।
मैंने कहा ना तीन होंगे।
ए, देख दो होंगे।
कहाँ रहते हो तुम लोग?
मलाड वेस्ट, तेली गली, खोली नंबर अठारह।
ठीक है, रोज आऊंगा चेक करने।
जी।
और अगर ये बच्ची घर पर नहीं मिली ना तो बेटी है तुम्हारी, बाप की तरह पालना इससे। बोलो। कहा डी एस पी साहब, खेत कोरे हम, बोए हम, पटाए भी हम, और फसल वो साला प्रोफेसर शास्त्री का औलाद काट के ले जाए। लगाइए मोहर।
देखिए, ये जायज नहीं है।
जो बोला है वो करो इंजीनियर, नहीं तो आपको बना देंगे हम टोटल नाजायज।
मुबारक हो हाँ? मिस्टर जतिन शुक्ला। हाँ? तो पहले दिन खून चख लिया तुमने।
सबसे पहले वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
Yashpal ji, welcome to join films. सबसे पहले ये बताइए यशपाल जी कि आपको कब लगा कि आपको एक्टर बनना चाहिए, एक्टिंग फील्ड में जाना चाहिए?
कीड़ा था, कुलबुलाता रहता था, पता नहीं कुछ भी करते थे ना उसमें सेटिस्फेक्शन नहीं मिलती थी कुछ भी कामों में ना, हर जगह कुछ ना कुछ, या तो वो बचपन के गेम्स और या फिर रामलीला की शुरुआत रामलीला से, या कुछ। अगर देखो आपके अंदर अगर कुछ अनकंफर्टेबलनेस है ना तो आप कुछ ना कुछ करोगे ही करोगे, चाहे किसी भी दिशा में हो, एक्टिंग का ही नहीं, हर हर दिशा में। लेकिन कुलबुलाना बहुत ज़रूरी है। सीधा सपाट सहज इस तरीके से ज़िंदगी थोड़ी सी मुश्किल होती है। एक्टर लोग तो वैसे ही पागल होते हैं आधे।
तो पहला मौका आपने कैसा तलाशा, मतलब कहाँ पे आपने सोचा कि मैं पहले परफॉर्म करूँ, एक्टिंग करूँ और कैसे एक्टिंग करियर में आगे बढ़ूँ?
नहीं, कोई ट्रेंड डायरेक्टर थे एन एस डी के, नेशनल स्कूल ड्रामा के, राजीव मनचंदा, जो हमारे हिसार में नाटक करवाते थे। तो उनकी उनकी जो सोच थी ना वो कमाल थी। जैसे उनकी नसीरुद्दीन शाह, पंकज कपूर, ओम पुरी, अमरीश पुरी, नाना पाटेकर, ऐसे ऐसे लोग उनके फेवरेट थे। मेरे भी होते गए धीरे धीरे। तमस जैसे सीरियल, गोविंद निहलानी, श्याम बेनेगल की फिल्में पसंद आने लगी, सत्यजीत रे की फिल्म पसंद आने लगी। तो इस तरीके से टेस्ट चेंज हुआ। पता नहीं क्यों वो कमर्शियल मार धाड़ गाने गुने वाली वो फिल्में मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा नहीं आता था। अगर निरूपा राय का डायलॉग सुन के रोना आ जाता था। और क्योंकि हम होते हैं कितने भी कठोर क्यों ना हो, फिल्म देखते हुए ना आप इमोशनल हो ही जाते हो, या गुस्सा भी आता है, हर तरह के इमोशन होते हैं। पर इन फिल्मों में एक तटस्थता थी, जैसे पाथेर पांचाली, अपूर्व संसार, अपराजिता की सत्यजीत रे की, अजीब ही है, अलग ही है। तो मेरा टेस्ट चेंज हुआ वहाँ से।
Yashpal ji, आप इतने सक्सेसफुल एक्टर हैं, लेकिन आप बताएंगे कि ट्रेनिंग कितनी इंपॉर्टेंट है किसी भी एक्टर के लिए, या आपके जीवन में उसका कितना फ़र्क पड़ा, कितना बदलाव आया?
मुझे लगता है कि ट्रेनिंग ने बहुत बड़ा हाथ था ट्रेनिंग का। जो चीज़ें मुझे लगता था कि शौकिया इधर उधर आपस में खेल करके स्टेज पे चढ़ जाएंगे कॉलेज की ये वो, लेकिन नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा ने बताया कि थिएटर, कला, नाटक और डायरेक्टर, एक्टर का जो जो कितना वास्ट स्केल है इसका, कितना वास्ट जिसका वो है, पूरी दुनिया यूनान से लेकर के ग्रीक थिएटर से लेकर भरतनाट्यम से लेकर के, और कितना बड़ा इसका वो है, और बहुत ही विशाल एक ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी इतना पढ़ लोगे तब भी ख़त्म नहीं होगी किताबें और ये साहित्य, इतना साहित्य भरा पड़ा है दुनिया में। तो ट्रेनिंग ने मुझे डेप्थ दी, डेप्थ दी। हमको खुला छोड़ना बहुत ज़रूरी है और हम अपनी पोटेंशियलिटी का थर्टी परसेंट यूज़ करते हैं, बाकी सेवेंटी परसेंट यूज़ ही नहीं करते हैं हम। इतना अंदर ताकत है हमारे अंदर, इतना कुछ है, हमें डर लगता है कि लोग क्या कहेंगे, पता नहीं ये क्या सोचेगा, शर्म लिहाज, लड़कियां खासकर कि क्या कहेंगे, क्या होगा, हम पागल लगेंगे। अरे पागल जब जिस दिन एक्टिंग करने का सोचा, पागलपन तो उस दिन आ ही गया भाई। पागलपन से क्या डरना, पागलपन नहीं तो एक्टिंग नहीं हो सकती। तो पागलपन होना चाहिए थोड़ा, बहुत ज़रूरी है। जितने भी लोग अच्छे एक्टर निकले उन बुद्धि से थोड़े से सनकी रहे हैं।
यशपाल जी, आप इतने वर्सटाइल एक्टर हैं, सक्सेसफुल एक्टर हैं और आपने बहुत अलग अलग तरह के किरदार किए हैं, तो आपके हिसाब से एक एक्टर की लाइफ में राइटर का, मतलब कि स्टोरी का कितना बड़ा योगदान होता है?
देखिए, हमको ये समझना चाहिए कोई कितना भी बड़ा एक्टर हो, कितना भी ग्रेट एक्टर हो, लेकिन अगर स्क्रिप्ट अच्छी नहीं है, कहानी अच्छी नहीं है, तो वो बेकार है, वो कुछ नहीं कर सकता। पानी विच मधानी न मक्खन न छा, एक पंजाबी की कहावत है कि पानी में बिलोनी करके क्या निकलेगा, ना मक्खन न छाछ। और दूध में, हाँ दूध है, कहानी में दम है अगर, फिर सब कुछ निकलेगा, घी भी निकाल लो, खोया बना लो, पनीर बना लो, कुछ भी कर लो, मतलब हजारों चीज़ें बन सकती हैं, लेकिन दम होना चाहिए उसमें। तो कहानी सबसे इम्पोर्टेंट है और कहानी के बाद फिर उसके बाद बाकी चीज़ें आती हैं। और आज हमको ये समझ लेना चाहिए इस वक्त content and issues are very important for our content, मतलब films and theatre.
Yashpal ji, आप भी मुंबई के नहीं हैं, बाहर से आए हैं, यहाँ कोई आपकी पहचान भी नहीं थी, तो इतने संघर्ष के बाद आपने सक्सेस देखी है, मुंबई ने आपको क्या सिखाया?
धक्के खाने सिखाए, बहुत धक्के खाने, बहुत धक्के खाए हैं बॉम्बे में आकर के। मतलब मुझे तो लगा था कि मैं छोड़ो मुझे, क्योंकि मेरे लायक काम नहीं मिल रहे थे, मैं बड़ा काम छोड़ रहा था, खाने को पैसे नहीं थे, मैं काम छोड़ता था, क्योंकि बोले ये काम मैं करूँगा, ये करने आया हूँ मैं बॉम्बे में, कहाँ थिएटर में मेन मेन रोल करके साला इतना मेहनत करके इतने साल ट्रेनिंग लेकर के, पहले इंडियन थिएटर चंडीगढ़ में ट्रेनिंग लिया, फिर नेशनल स्कूल ड्रामा में ट्रेनिंग लिया, फिर रिपर्टरी कंपनी किया, उससे पहले भी थिएटर किया था, उसके बाद भी थिएटर किया, अब भी थिएटर कर रहे हैं। लानत है हमारे ऊपर अगर हम ऐसे ऐसे काम करेंगे तो।
तो इसीलिए धक्के बहुत खाए, लेकिन उन धक्कों ने सिखाया भी बहुत, बहुत कुछ सिखाया। मैं जब भी जाता था तो बोलते थे लोग कि हाँ ऑडिशन होगा तो बताएं। उस वक्त ये तो थे नहीं मोबाइल वोबाइल तो कुछ था नहीं जब मैं आया था, नाइन्टी सिक्स सेवन की बात है। तो बड़ा मोबाइल एक चलन में आया था और अठारह रुपये प्रति प्रति मिनट का था। <laughs> तो उस वक्त मैंने क्या किया, तीन स्पीचेस याद की और फोटो के पीछे पेजर नंबर लिखता था और मैं बोलता पाँच मिनट दीजिए मुझे, शांत रहिए, स्पीच सुनाता था अपनी, एक पेजर नंबर लिख के देता था, जब ज़रूरत हो बुला लेना। ये ये वाला आइटम मेरा काम कर गया। इसमें कई लोगों ने बाद में मुझे बुलाया, सुधीर मिश्रा हो, चाहे वो पंकज पराशर हो, चाहे वो अजय सिन्हा हो, चाहे वो श्याम बेनेगल हो, चाहे गोविंद निहलानी हो, इस इससे बड़ा फ़ायदा हुआ मुझे।
यशपाल जी, आपने भी मुंबई से बाहर आकर बगैर किसी जान पहचान के अपने एक सक्सेस बनाई है, तो आप नए एक्टर्स को क्या कहना चाहेंगे?
दोस्तों, सीखने की कोई उम्र नहीं होती है। मैं अभी तक भी सीख रहा हूँ, अमिताभ बच्चन भी सीख रहे हैं, सारी दुनिया सीख रही है, तो आप भी सीख लीजिए, देखते रहिए, सीखते रहिए, करते रहिए। और सिर्फ तीन तरीके हैं अच्छी एक्टिंग करने के। नंबर एक प्रैक्टिस, नंबर दो प्रैक्टिस, नंबर तीन प्रैक्टिस। सत्यदेव दुबे कहते थे।
सो फ्रेंड्स, ये थे yashpal sharma. उन्होंने बहुत छोटी सी बातों में बहुत बड़ी बड़ी बातें आपको सिखाई हैं। सबसे पहला तो ये सिखाया कि अगर ज़िंदगी सीधी सपाट चल रही हो, कुछ कुलबुलाहट ना हो, तो कुछ ना कुछ गड़बड़ ज़रूर है। और अगर आपको क्रिएटिव फील्ड में आना है तो कहीं ना कहीं कुछ कुलबुलाहट होनी चाहिए। कुलबुलाहट से मतलब है कि कुछ ना कुछ अनकंफर्टेबलनेस, कि भाई ये जो सीधी ज़िंदगी होती है, सीधे साधे जॉब होते हैं, इससे मेरा काम नहीं चलने वाला है। बस अगर ऐसा हो गया है तो डिसीजन लीजिए और आगे बढ़ जाइए। दूसरी बात उन्होंने बताई कि ट्रेनिंग की बहुत इंपॉर्टेंस, उन्होंने भी कई जगह से ट्रेनिंग ली, इसलिए वो आज इतने कामयाब कलाकार हैं। एक और बात सीखने को हमें मिली कि जब भी आप ऑडिशन देने जाते हैं और काम नहीं बन रहे हैं तो आपको नए नए तरीके निकालने पड़ेंगे और ये काम आपको खुद करना पड़ेगा। उन्होंने बड़ा मज़ेदार तरीका निकाला कि जहाँ पर भी ऑडिशन देने गए, अगर उन्होंने बोला कि बाद में ऑडिशन होगा, बाद में बताते हैं, कभी और आना, तो उन्होंने एक नया तरीका निकाला कि वहाँ गए, बोला कि बस दो मिनट दीजिए, अपना उन्होंने मोनोलॉग बोला और अपना नंबर छोड़ के आ गए। इस तरह से ही उनको शुरुआती काम मिले। तो ये नए नए तरीके आपको हर जगह पे अपने हिसाब से सोचने चाहिए और इसे सीखना चाहिए कि जो भी कामयाब लोग हैं उन्होंने कुछ ना कुछ अलग अप्रोच रखा है, तभी वो आज इतने सक्सेसफुल हैं। एक बात और सीखी हमने उनसे कि आपको लगातार कोशिश करते रहना चाहिए। कई बार ऐसा समय आएगा जब आपको खुद को भी महसूस होगा कि शायद कुछ काम नहीं बनेगा, बस वहीं पर थोड़ी सी हिम्मत और दिखानी है, क्योंकि बस कुछ ही दूर आपकी मंजिल है। एक बात और उन्होंने अच्छे से बताया कि आपको लोगों की बातों पर ध्यान नहीं देना है। देखिए, फैसला आपका है, मंजिल आपकी है, तो संघर्ष भी आपको ही करना पड़ेगा, आपके अलावा ये काम दूसरा कोई नहीं कर सकता। दूसरी बात बताई कि आज का जो समय है बहुत अच्छा समय है, क्योंकि अब कंटेंट ही किंग है। इसलिए मैं कहता हूं कि आप राइटर लोगों से दोस्ती कीजिए, डायरेक्टर से दोस्ती कीजिए, ताकि एज एन एक्टर भी आपकी एक्टिंग में निखार आ पाए। तो ये था आज का वीडियो। अगले वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए, जमे रहिए। All the very best.
सबसे पहले वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।